ओम साई राम दोस्तों, ये स्वेटर के लंबाई पूरी हो गई। ये फ्रंट वाला है, स्वेटर का फ्रंट, और इसमें हमने बगल के लिए फंदे भी घटा दिए हैं। ये भी हो गया है और ये बैक पोर्शन भी हो गया है। बैक में देखिए हमने थोड़ा सा नीचे डिज़ाइन डाल दिया है, दो धारी बॉर्डर बनाया जैसे इसमें बना है। इसके बाद दो डिज़ाइन डाल दी हमने, दो लाइन। इसके बाद सारा प्लेन रखा है। इसकी भी लंबाई कंप्लीट हो गई है इसी के बराबर। तो अब हम आपको इसमें मैं आपको बगल ये घटाना बताऊंगी। जैसे इसमें हमने घटा लिया है, इसमें घटा के आपको बता रही हूँ। सबसे पहले हम चार फंदा घटाएंगे। ये बीन लिया, बिनते हुए घटाएंगे। दो फंदे हमने बुन लिए, इस पहले वाले को इस पे उतार दीजिए। फिर एक फंदा और भी नहीं है, इसको उतार दीजिए। हमारे दो फंदे घट गए। अब ये तीन घट गया और ये चार फंदे घट गए। देखिए चार फंदे हमारे ये घट गए बगल के। अब हम इतने सारे फंदों को सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे पूरा। फिर अगला जो घटाना है वो हम उल्टी तरफ से घटाएंगे। ऐसे सीधा सीधा सारे फंदों को सीधा बुन लेते हैं। देखिए सारे फंदों को हमने बीन लिया सीधा सीधा। अब हम उल्टी तरफ आ गए। उल्टी तरफ से भी हम चार फंदे घटाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। फिर सारे फंदे पूरी सिलाई हम उल्टी उल्टी बीन जाएंगे। सीधे में आएंगे तो फिर यहाँ पे घटाना है हमको। अब हम दो फंदे घटाएंगे। यहाँ पे हमने चार घटाए, अब हम दो घटाएंगे। ये छोटे बच्चे का है इसलिए हम लोग कम कम फंदे घटाएंगे। एक और दो, बस दो ही फंदे घटाने हैं। इसके बाद ऐसे ही सारा फंदा इधर से बिन लेंगे और उल्टी तरफ से भी दो घटा लेंगे।
उल्टी सिलाई से भी हम लोग दो फंदे घटा देंगे, उल्टा बुनते हुए। एक, दो फंदे बुन लिए, पहले वाले को इसके ऊपर ऐसे उतार देंगे। फिर एक फंदा और बुनेंगे और उतार देंगे। ये हो गया मेरा कटिंग। अब हम सारे फंदे उल्टा बिन जाएँगे। फिर सीधी तरफ़ से एक फंदा घटा लेंगे, जैसे अभी घटाया हमने, और उल्टी तरफ़ से एक घटा देंगे। बस इतना ही बगल घटना है। देखिए, दोनों ओर से हमने घटा लिया। पहले घटाया था चार, फिर दो और फिर एक। अब हम लोग ऐसे ही सादा सादा बिनेंगे, लगभग चार अंगुल। इतना बड़ा बिन लेंगे, ऐसे सीधा सीधा। सीधी तरफ़ से सीधी सिलाई में सीधा और उल्टी सिलाई में उल्टा। बुनते हुए लंबाई कंप्लीट करती हूँ। इसको घटाने के बाद इधर भी घटा है दोनों साइड। अब हम लोग इसमें गला बनाएँगे। तो गले के लिए हमें अब कंधा पहले बीन लेना है और ये देखना है कि हमारे पास जितने भी फंदे हैं, गला घटाने का ये है कि जितने भी हमारे फंदे हैं तो दोनों साइड के कंधों का हम निकाल लेंगे और बीच में जितने फंदे हमारे घट रहे हैं, बच रहे हैं, उसमें से हम धीरे धीरे फंदे घटाएँगे, थोड़े फंदे बीच में घटा लेंगे। ये गोल गला बना रही हूँ मैं। तो चलिए थोड़ा फंदा इसको हम लोग बिन लेते हैं। डिजाइन डालते हुए ही आगे बढ़ेंगे। इस सिलाई में तो हमको सारे प्लेन ही बिनने हैं, सीधा सीधा ही बिनना है, डिज़ाइन तो पड़ेगी नहीं। तो हमारे पास टोटल फंदे हैं इसमें, गिन लेते हैं दो, चार, छः, सात, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस, चालीस, बयालीस, चौवालीस, छियालीस, सत्ताईस, अड़तालीस, पचास, बावन और तिरपन। तिरपन फंदे हैं। तो इसको पहले हमें आधा आधा कर लेना है। तो तिरपन का देखिए, अब हमें कंधा और जितने फंदे हमें घटाने हैं उतने हमने बुन लिए। कंधे के हमने बुन लिए, देखिए कितना है, दो, चार, छः, सात, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस फंदे इधर ले लिए और उन्नीस फंदे इधर ले लेंगे।
इस वाले तरफ़ का। तो बीच के हमारे जितने फंदे बचेंगे सारे फंदों को हम घटा देंगे। दो, चार, छः, सात, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, एक, उन्नीस। ये बचा हमारा बीच का फंदा। इस बीच के फंदों को हम घटा देंगे, पूरा का पूरा उतार देंगे। दो, चार, छः, सात, आठ, दस, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे हैं, इन पंद्रह फंदों को हम घटा देंगे। उतार देते हैं ऐसे बिन बिन के। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। देखिए, बीच के फंदे हमने घटा दिए। अब सारे फंदे इधर सीधा सीधा हमें बुन लेना है। उल्टी तरफ़ से भी हमने सारे फंदे जो थे इधर के एक साइड के बिन लिए उल्टा उल्टा। अब हम एक ही साइड का बनाएँगे, या तो आप दो गोले लगा लीजिए, नहीं एक ही साइड का बनाते हुए गला कंप्लीट करेंगे, फिर बाद में इधर का बनेगा। तो फिर अब हमें क्या करना है, अब हमें तीन फंदे घटाने हैं। एक, दो फंदे बीन लिए, इसको उतार दिए। घटाने का वही तरीका है। दो और तीन, ये देखिए तीन फंदे घट गए। अब सारे फंदों को तो डिजाइन के हिसाब से भी बनाना है, तो अब हमें नीला रंग लगाना है। तो यहाँ से हम नीला रंग लगा देंगे। इसके पहले हमने यहाँ पे तीन घटाया था, अब हम दो घटाएंगे। एक और ये दो। सारे फंदे फिर सादे सादे। देखिए ऐसे गला आएगा गोल, बहुत बढ़िया। अभी एक तरफ का घट रहा है, अब इधर भी घटेगा। तो अब हम एक फंदा घटाएंगे। एक एक फंदा तब तक घटाएंगे जब तक हमारे पास कंधे के लिए फंदे हमारे पर्याप्त ना बच जाएं। तो अब तो डिज़ाइन पड़नी है, तो डिज़ाइन के लिए हमें देखना पड़ेगा। इसमें नहीं, एक फंदा घटाना है हमको।
एक फंदा हमने घटा दिया। ठीक, अब हमें देखना है जो डिज़ाइन हमारी पड़नी है वो इस बीच में पड़नी है, तो इतने फंदे हमको सादे ही बुनने पड़ेंगे। हम्म। अब हम यहाँ पे डिज़ाइन डालेंगे। फिर एक दो ये बीच वाले में तीन उतार लेंगे और इस से इसको उल्टी तरफ से भी जैसे डिज़ाइन डालते हुए बुन लेंगे। फिर सीधी तरफ हमको एक फंदा घटाना है अभी, क्योंकि हमें कंधे के लिए बारह फंदे रखने हैं। दो चार छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक फंदा ज़्यादा है हमारा, तो हम इस फंदे को भी घटा देंगे। एक फंदा घटा देंगे, फिर कुछ ना घटाना है ना बढ़ाना है, डिज़ाइन डालते हुए हम लंबाई पूरी कर लेंगे। देखिए जितना गला फंदा घटाना था उतना हमने घटा दिया। अब हम इन फंदों को सीधा सीधा सीधे तरफ से डिज़ाइन डालते हुए जितना भी लंबा हमें करना है इतना लंबा कर लेंगे। और ये देखिए गला जैसे इधर घटाया हमने ऐसे इधर वाला गला भी उल्टे से घटा घटाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चलिए कंप्लीट कर लेते हैं। जितनी लंबी हमको ये रखना है, तो इसका तो कम से कम चार अंगुल रखना है, तो अभी तो कम है, अभी तो दो डिज़ाइन और पड़ जाएगी। चलिए उतना बना लेती हूँ मैं। देखिए गोल गला घट गया, जैसे हमने इधर आपको बताया था वैसे ही इधर घटा के दोनों एक एक ही तरह से घटा के, जैसे पहले तीन, फिर दो, फिर एक फिर एक, ऐसे करके बना लिया, फिर सादा। ये हमने घटाते घटाते, घटाने, जहाँ तक घटाया, उसके बाद से देखेंगे चार इंच हो गया हमारा। ये देखिए, चार इंच बहुत है। तो ये आगे का हिस्सा है, आप, आपको मैं पीछे का भी बताती हूँ। ये बैक पोर्शन है, इसमें भी देख लेते हैं घटाने के बाद कितना हुआ। इसमें भी दो दो तीन सिलाई का गला हमें घटाना है। यहाँ घटाया हमने, अभी चार में थोड़ा कम है। तो अब हम क्या करेंगे, चार सिलाई अभी कम है इसमें, तो इसके लिए अब हम, हमने आगे वाले पल्ले में बारह फंदे का कंधा रखा है, तो बारह फंदा बुन लेंगे। उसके बाद जितने फंदे हमारे बचेंगे बीच के बारह, देखिए समझ लीजिए बारह इधर के और बारह इधर के छोड़ के बीच के जितने फंदे हैं सब फंदों को हम बंद कर देंगे। चलिए करते हैं। एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, दो, चार, छः, सात, आठ, नौ, बारह। ये बारह फंदा हो गया एक तरफ का। अब इसके बाद हम बारह इधर भी रोकेंगे और बीच के सारे फंदे बंद कर देंगे। तो फंदे बंद वैसे ही करेंगे जैसे अभी तक करते आए हैं। दो फंदे बीन लिए, पहला वाला इस पे उतार देंगे। ऐसे ऐसे सारे फंदों को बंद कर देंगे कंधे भर का रोक के। देखिए बीच के फंदे सारे हमने बंद कर दिए, इधर भी बारह रोक लिया है। दो, चार, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, सॉरी फिर से गिन लेते हैं। दो, चार, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तेरह है तो इसको भी एक और बंद कर देंगे। बस अभी ये जो बारह फंदे इधर हैं इनको भी हम बीन लेंगे। अब एक सिलाई ये हो गई फंदा घटाते हुए, तीन सिलाई और बीन लेंगे हम, उल्टे से उल्टा, सीधे से सीधा। फिर आगे और पीछे दोनों पल्ले बराबर हो जाएंगे। फिर कंधों को हम जोड़ देंगे। देखिए थोड़ा सा हमने बीन लिया है, अब देखते हैं आगे वाले के बराबर हुआ कि नहीं। इसको ऐसे भी नाप लें दोनों पल्लों को, हो गया बराबर।
अब इन सारे कंधे के फंदों को हम एक साथ बंद कर देंगे। चलिए बंद करना बता देती हूँ। एक फंदा हम इस सिलाई का लेंगे, एक फंदा उस सिलाई का लेंगे। दोनों देखिए सीधे वाले अंदर को हैं, उल्टी चीज उल्टा इधर है। देखिए एक फंदा इस सिलाई से लेंगे, एक फंदा इस सिलाई से लेंगे और दोनों को एक साथ बिनेंगे। ये उतर गया दोनों। फिर इससे लेंगे एक, एक इससे लेंगे और इसको बीन लेंगे। और अब जो हमारे पास इस सिलाई में दो फंदे आ गए, एक को इसके ऊपर ऐसे उतार देंगे। ये फंदे उतारने का ये तरीका है। आप सुई से भी उतार सकती हैं, मैंने अपने चैनल पे सुई से भी जोड़ना बताया है, फिर आगे बता दूंगी। अभी ऐसे आप इसको उतारिए। देखिए पहले दोनों को एक साथ बीन लेंगे, फिर इस पे दो आ जाएगा तो एक को ऐसे उतार देंगे। ऐसे सारे फंदे को उतार लेते हैं। सारे फंदे उतार दिए हमने। इस फंदे में ऐसे ऊन को ऐसे खींच के और कैंची से काट दीजिए। आगे से देखिए ये हो गया कंधा। एक तरफ तो हमने कंधा जोड़ दिया, अभी छोटे बच्चे का स्वेटर है तो एक तरफ हम बटन पट्टी बना देंगे। नीले रंग से भी बीन के एक सीधा एक उल्टा करके इसमें बटन पट्टी बना देंगे, फिर ये ऐसे ये बंद हो जाएगा।